गाइस अगर आप भी अपनी फ़ोटो को सिर्फ स्नैपसीड ऐप का यूज़ करके कुछ इस तरीके का एडिट करना चाहते हो एकदम डार्क ब्लू टोन में, देख पा रहे हो गाइस की फोटो दिखने में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो इस तरीके का फोटो आप भी एडिट कर सकते हो सिर्फ स्नैपसीड ऐप का यूज़ करके। बहुत आसान है, आप वीडियो का स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखिए, बिल्कुल अच्छे से सीख जाएंगे, ये मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल सकता हूँ। आप वीडियो को पूरा देखिए, बाकी आप सीख जाएंगे। चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। हाँ तो गाइस आप देख पा रहे हैं कि हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पे आ चुके हैं। हमने इस फोटो को स्नैपसीड ऐप के अंदर ओपन कर लिया है। आपको भी अपनी जिस भी फोटो को एडिट करना है उसको स्नैपसीड ऐप के अंदर पहले ओपन कर लीजिए। स्नैपसीड ऐप के अंदर आने के बाद आपको यहाँ एक पेंसिल का आइकॉन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। पेंसिल का आइकॉन पे क्लिक करने के बाद ट्यून इमेज में जाना है। यहाँ आपको सबसे पहले कॉन्ट्रास्ट को बढ़ा लेना है, लगभग आपको प्लस फोर कर लेना है। देन सेचुरेशन पे क्लिक करना है एंड सेचुरेशन की वैल्यू थोड़ा सा कम कर लेना है, लगभग माइनस फोर कर लेना है। देन आपको एम्बियंस को बढ़ा लेना है राइट साइड में एंड इसकी वैल्यू लगभग प्लस सेवेंटीन कर लेना है। ओके, देन आपको हाईलाइट्स को माइनस साइड रखना है, माइनस थर्टीन कर लेना है। अब आपको शैडोज में जाना है, शैडोज का कुछ इस तरीके से प्लस इलेवन के आसपास बढ़ा देंगे राइट साइड में, ठीक है। देन आपको वार्म पे जाना है, वार्म का वैल्यू आपको बिल्कुल थोड़ा सा कम करना है। आप देख पा रहे हो मैंने इसको माइनस टू किया, आपको भी सेम कुछ इसी तरीके का सेटिंग अपनी फ़ोटो में कर लेना है। अब आपको यहाँ डन पे क्लिक करना है। इतना सेटिंग हो जाने के बाद आपको पेंसिल के आइकॉन पे दोबारा क्लिक करना है। देन गाइज इतना हो जाने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे जाना है, यहाँ आपको एक विंटेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। विंटेज पे जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे इसकी स्ट्रेंथ को पूरा कुछ इस तरीके से प्लस टू के आसपास लेकर चले जाना है। देन यहाँ पे देख पा रहे हो विग्नेट स्ट्रेंथ यहाँ पे प्लस थर्टी है, तो इसकी वैल्यू आपको कम कर लेना है एंड इसको लगभग आपको प्लस नाइन पे कर लेना है शिफ्ट, ठीक है। प्लस नाइन कर लेने के बाद आपको यहाँ से सेचुरेशन में जाना है, सेचुरेशन का वैल्यू आपको पूरा माइनस हंड्रेड कर लेना है, ठीक है, पूरा डिक्रीज कर लेना है। देन यहाँ से आपको डन पे क्लिक करना है। अब आपको एडिट स्टैक पे क्लिक करना है, व्यू एडिट्स पे, देन आपको विंटेज पे क्लिक करना है। अब ये जो बीच के पेंसिल का आइकॉन आपको दिख रहा है इस पर क्लिक कर देना है। देन यहाँ से आपको इन्वर्ट पे क्लिक कर लेना है। इन्वर्ट कर लेने के बाद फोटो को जूम कीजिए कुछ इस तरीके से एंड आपको अपने स्क्रीन पे कुछ इस तरीके से ड्रॉ करना है। जैसे आप स्क्रीन पे चलाओगे ये इफेक्ट आपके पूरे स्क्रीन से अच्छे तरीके से इरेज हो जाएगा, ठीक है। स्क्रीन से कुछ ऐसे आपको इरेज कर लेना है। स्क्रीन से इरेज कर लेने के बाद आप देख पा रहे हो मैं अच्छे से इरेज कर रहा हूँ। आपको भी पूरा ध्यान से करना है ताकि आपका ज़्यादा मतलब सही से एडिटिंग हो पाए। तो ये काम आपको कर लेना है, आप ध्यान से कीजिए। मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर रहा हूँ ताकि ये प्रोसेस मैं जल्दी से ख़त्म कर पाऊँ और आगे के स्टेप मैं आपके साथ शेयर कर पाऊँ, ठीक है।
तो गाइज आप देख पा रहे हो कि मैंने पूरा स्किन से इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से इरेज कर लिया। Then इतना कर लेने के बाद आपको यहाँ सिंपल से डन कर लेना है। अब यहाँ से बैक क्लिक करना है, then आपको पेंसिल का आइकॉन पे दोबारा क्लिक करना है। अब गाइज आपको जाना है पोर्ट्रेट के ऑप्शन में। यहाँ आपको पोर्ट्रेट पे जाने के बाद सबसे पहले स्किन स्मूथिंग पे जाना है एंड इसका वैल्यू लगभग आपको प्लस फोर्टी फोर कर लेना है। Then यहाँ से आपको आई क्लैरिटी को बढ़ाकर प्लस फिफ्टीन कर लेना है। Then यहाँ से आपको सिंपल डन पे क्लिक करना है। अब ये देखो बिफोर एंड आफ्टर फोटो के अंदर आप देख पा रहे हो कि फोटो पहले मतलब कुछ इस तरीके के कलर में थी एंड अभी फोटो एकदम डार्क ब्लैक टोन में आ चुकी है। लेकिन हमें तो फोटो के अंदर डार्क ब्लू टोन को ऐड करना है। इसके लिए हमें इस पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करेंगे एंड इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपको वाइट बैलेंस मिलेगा, वाइट बैलेंस पे क्लिक कर देना है। Then temp की वैल्यू कुछ इस तरीके से लेफ्ट साइड की तरफ कर लेंगे एंड माइनस फिफ्टी टू कर लेना है। Then आपको टिंट में जाना है एंड टिंट की वैल्यू कुछ इस तरीके से बढ़ाकर प्लस फोर्टीन कर लेना है, मतलब चौदह या पंद्रह के आसपास आप रख सकते हो। यहाँ से आपको सिंपल डन पे क्लिक करना है। Then edit stack पे जाएंगे, व्यू एडिट्स पे, then आपको वाइट बैलेंस पे क्लिक करना है। अब ये जो बीच का पेंसिल आइकॉन दिख रहा होगा इस पे टैप करना है। फिर आपको यहाँ से इन्वर्ट कर लेना है, डाउन एरो पे क्लिक करके इसको जीरो कर लेना है। जो प्रोसेस हमने पिछली बार किया था सेम प्रोसेस आपको इस बार भी करना है और पूरे अपने स्किन से कुछ इस तरीके से इरेज कर लेना है। और बहुत सारे लोगों को ना इरेज करते वक्त कुछ गलती हो जाता है, लाइक जहाँ से इरेज ना करना होता है वहाँ से भी इरेज हो जाता है। जैसे कि गाइस देखो, हमें तो बाहर इरेज नहीं करना है, जैसे कि यहाँ बाहर इरेज हो गया। अब इसको सही करने के लिए आपको यहाँ हंड्रेड कर लेना है, प्लस मतलब ये देख पा रहे हो अप एरो है, इस पर क्लिक करके इसको हंड्रेड कर लेना है। अब इसको जहाँ भी आपका इरेज हुआ रहेगा वहाँ पे चला देना है, ठीक है। जैसे कि देखो एक्स्ट्रा पार्ट यहाँ पे भी इरेज हो गया है तो हम यहाँ पे चला देते हैं। आप देख पा रहे हो कि वो दोबारा से जो है रिकवर हो गया। अभी हम दोबारा इसको जीरो कर लेते हैं एंड देख पा रहे हो स्किन पे यहाँ चल गया है तो स्किन से भी इरेज कर लेंगे। सेम काम आपको जो आपने पिछली बार किया था, जैसे आपने स्किन से पूरा अच्छे से इरेज किया था, एक बार और आपको वो मेहनत कर देना है और पूरे स्किन से आपको इरेज कर लेना है। थोड़ा सा टाइम देकर आपको एडिटिंग को करना है ताकि ज़्यादा अच्छे तरीके से आपकी फ़ोटो एडिटिंग हो पाए। आप देख पा रहे हो कि हमने बहुत अच्छे से यहाँ पे इरेज कर लिया। आपको फ़ोटो को जूम करके करना है ताकि आपकी फ़ोटो एडिटिंग में दिक्कत ना हो और आप बिल्कुल अच्छे से परफेक्टली इरेज कर पाओ, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि हमने ओवरऑल इरेज कर लिया। यहाँ पे हम थोड़ा सा जल्दी जल्दी से कर ले रहे हैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट करके, ताकि आगे की भी प्रोसेस है जो कि आपके साथ हम शेयर कर पाएँ, ठीक है। तो गाइज आप देख पा रहे हो कि हमने ऑलमोस्ट इरेज कर लिया पूरा स्क्रीन से एंड अभी फोटो दिखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। जस्ट आपको यहाँ डन पे क्लिक करना है, बैक करना है। आप देख पा रहे हो कि फोटो बहुत अच्छा लग रहा है। आपको यहाँ से पेंसिल के आइकॉन पे दोबारा से क्लिक कर लेना है।
सिलेक्टिव पे क्लिक करना है एंड कुछ इस तरीके से आपको अपने स्किन को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। सिलेक्ट कर लेने के बाद ब्राइटनेस को बढ़ा देना है, लगभग प्लस फोर्टीन मैंने कर लिया। Then यहाँ पे सेचुरेशन को थोड़ा सा कम कर लेंगे, माइनस नाइन, एंड यहाँ से डन कर लेंगे। आप देख पा रहे हो कि अभी फोटो काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रहा है। Then pencil के आइकॉन पे दोबारा क्लिक करेंगे, जाएंगे यहाँ कर्व वाले ऑप्शन के अंदर एंड यहाँ पे हम आर जी बी सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। आर जी बी सिलेक्ट करने के बाद इसकी वैल्यू थोड़ा सा कम कर लेंगे लेफ्ट साइड की तरफ, मतलब नीचे की तरफ, एंड यहाँ से इस बार हम ब्लू कलर को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। ब्लू कलर को सिलेक्ट करके सिंपल से इसकी वैल्यू थोड़ा सा बढ़ा देंगे ऊपर की तरफ एंड यहाँ डन कर लेंगे। आपको पेंसिल का आइकॉन पर दोबारा क्लिक करना है, ब्रश पे जाना है एंड सेचुरेशन ब्रश लेना है एंड इसकी वैल्यू आपको फाइव कर लेना है। Then photo को जूम करना है कुछ इस तरीके से एंड आपको सिर्फ अपने लिप्स पे इसको चला देना है, ठीक है। लिप्स पे चला देने के बाद आपको डन कर लेना है। Then share का आइकॉन आपको ऊपर दिखेगा, जस्ट इस पर क्लिक करना है। ये फोटो आपकी गैलरी के अंदर एकदम इजीली सेव हो जाएगी। तो कुछ इस तरीके से आप अपनी फ़ोटो को डार्क ब्लू टोन में एडिट कर सकते हो सिर्फ स्नैपसीड ऐप का यूज़ करके। दूसरा कोई भी ऐप मैंने यूज़ नहीं किया, आपको भी दूसरा ऐप यूज़ नहीं करना है। I hope guys आज की ये वीडियो देखने के बाद आप बिल्कुल अच्छे से सीख गए होंगे कि फ़ोटो के अंदर डार्क ब्लू टोन कैसे ऐड करते हैं, जैसा इस फोटो में आपको दिख रहा होगा। बहुत आसान है, I hope सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई भी दिक्कत हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हो। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए इतना ही। Love you all, take care, bye bye.